Hello guys, welcome back to my channel. So guys, आज हम लोग रसमलाई बनाने वाले हैं। मैं आपके साथ awesome tips and tricks share करूंगी जिससे जो आपकी रसमलाई है वो बहुत ही ऑसम बनेगा और डिलीशियस बनेगा। सो ये वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइज़, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक वेसल ले लिया है जिसमें हम लोग मिल्क ऐड कर लेंगे। सो यहाँ मैं बफेलो का मिल्क यूज़ कर रही हूँ जिससे जो हमारी रसमलाई है वो बहुत ही डिलीशियस बनेंगे। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने 1 लीटर मिल्क ले लिया है। अब हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा मिल्क है उसे गर्म होने देंगे। सो गाइज़, जो ये मिल्क मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ ये ऑलरेडी फट गया था। सो गाइज़, अब हम लोग क्या कर लेंगे, इसमें 1 टीस्पून vinegar ऐड कर लेंगे। सो गाइज़, अब यहाँ देख सकते हैं आप, मैं अब इसे बॉईल होने दूंगी, हमें इसे चलाते रहना है। सो गाइज़, आप यहाँ देख सकते हैं जो हमारा मिल्क है वो अच्छी तरह से फट गया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे। अब हमें क्या कर लेना है, एक कपड़ा ले लेना है साफ़। यहाँ पे देखिए मैंने नीचे एक बाउल ले लिया है। अब जो हमारा दूध फट गया था, हम लोग देखिए इस तरह से वो कपड़े के ऊपर पूरा दूध हम लोग क्या कर लेंगे, डाल लेंगे। उसके बाद हमें क्या कर लेना है, चारों कोनों को पकड़ लेना है। जो हमारा कपड़ा होगा उसके चारों कोनों को पकड़ के जो उसमें दूध में जो हमारा वाटर होगा उसे रिमूव कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हम लोग पूरा जो वाटर होगा उसे रिमूव कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसे गांठ मार लूँगी और यहाँ पे हम लोग इसे रख भी सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो आप इसे रख सकते हैं। हम लोगों को जल्दी बनाना है तो हम लोग क्या कर लेंगे, जिसका पानी है वो फटाफट रिमूव कर लेंगे। इसे थोड़ी देर के लिए मैं ठंडा होने दूंगी। उसके बाद जो इसका वाटर होगा वो पूरा मैं अच्छी तरह से रिमूव कर लूँगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं किस तरह से रिमूव कर रही हूँ। आपको भी सेम इसी तरह से जो आपका वाटर होगा वो रिमूव कर लेना है। उसके बाद आपको क्या कर लेना है, आप हैंकी ओपन कर लीजिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो भी वाटर था वो पूरा एक्सट्रैक्ट हो गया है और आप यहाँ देख सकते हैं। अब हमें क्या कर लेना है, इसे देखिए इस तरह से हम लोग इसे मसल लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें इसे पूरा सॉफ्ट कर लेना है। हम लोग इसे पूरा अच्छी तरह से मसल लेंगे जिससे जो हमारा ये है ये पूरा सॉफ्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको इसे पूरा अच्छी तरह से मसल ले लेना है जब तक जो हमारा पनीर है वो सॉफ्ट ना हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसे मसल लेती हूँ। यहाँ पे हम लोग इसे 5 टू 10 मिनट्स के लिए मसल लेंगे। सो गाइज़, अब हम लोग देखिए इसमें 1 टीस्पून Corn flour ऐड कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसमें Corn flour ऐड कर लिया है। Corn flour ऐड कर लेने के बाद अब मैं जो Corn flour है उसे अच्छी तरह इसमें मिक्स कर लूँगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। सो अब हम लोग क्या कर लेंगे, एक वेसल ले लेंगे जिसमें हम लोग हमारी चाशनी रेडी करेंगे। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं अब हम लोग इसमें 2 cup शुगर ऐड कर लिया है। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसमें 2 cup शुगर ऐड कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने इसमें 2 cup वाटर ऐड कर लिया है। अब हम लोग जो हमारा शुगर होगा उसे अच्छी तरह वाटर में क्या कर लेंगे, डिज़ोल्व कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसे चलाते रहूँगी जिससे जो हमारा शुगर है वो वाटर में अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो शुगर है वो डिज़ोल्व हो गया है। अब हम क्या कर लेंगे, जो हमारा मिश्रण है उससे हम लोग देखिए इस तरह से पेड़े जैसे बना लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको इसी तरह से पेड़े जैसे बना लेने हैं। यहाँ पे देखिए जो हमारा मिश्रण होगा उससे हम लोग ये देखिए पेड़े रेडी कर लेंगे। आप भी जो आपका मिश्रण होगा उससे ये पेड़े रेडी कर लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसे किस तरह से रेडी कर रही हूँ, आपको भी सेम इसी तरह से इसे रेडी कर लेना है। सो गाइज़ अब जो हमारा चाशनी रेडी हो गया था, हम लोग उसमें जो हमारा ये मिश्रण का हम लोगों ने पेड़े रेडी किए हैं वो अब हम लोग इसमें डिप कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं अब हम इसे बॉईल कर लेंगे। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं इसे कवर कर लूँगी थोड़ी देर के लिए और इसे बॉईल कर लूँगी। सो गाइज़ अब देखिए मैं इसे ओपन कर लेती हूँ और जो हमारा चाशनी है वो अच्छी तरह से जो हमारा रसमलाई है उसमें मिक्स हो गया है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम लोग इसे पलट देंगे और इसी तरह से बॉईल कर लेंगे। सो गाइस अब हम लोग एक बाउल ले लेंगे जिसमें हम लोग देखिए आइस क्यूब ऐड कर लेंगे। आइस क्यूब ऐड कर लेने के बाद हम लोग देखिए उसमें चाशनी ऐड कर लेंगे। चाशनी ऐड कर लेने के बाद जो अब हम लोगों ने हमारे रसमलाई रेडी किए थे वो हम लोग इसमें ऐड कर लेंगे। सो गाइस चलिए मैं इसमें सभी रसमलाई ऐड कर लेती हूँ। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं फटाफट सब रसमलाई इसमें ऐड कर लूँगी और अब मैं इसे साइड में रख लूँगी। और अब हमें क्या कर लेना है, एक वेसल ले लेना है जिसमें हम लोग मिल्क ऐड कर लेंगे। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक वेसल ले लिया है जिसमें हम लोग मिल्क ऐड कर लेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने इसमें हाफ लीटर मिल्क ऐड कर लिया है। मिल्क ऐड कर लेने के बाद अब हम लोग क्या कर लेंगे, सो गाइज़ अब हमें क्या कर लेना है, इसे गर्म कर लेना है। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा मिल्क है वो गर्म हो गया है। अब मैं इसमें देखिए इलायची पाउडर ऐड कर लूँगी। यहाँ पे देखिए मैंने इलायची को कूट लिया था। अब मैं यहाँ पे देखिए इलायची पाउडर इसमें ऐड कर लिया। उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लिए जो मैंने ऑलरेडी कट कर लिया था। सो गाइज़ अब हमें क्या कर लेना है, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है मिल्क में। यहाँ आप देख सकते हैं मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी दूध में। सो गाइज़ मैंने देखिए इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। जैसे ही आप अपने दूध को अच्छी तरह से मिक्स कर ले, अब आप इसमें देखिए Kesar ऐड कर लेंगे। सो गाइज़ Kesar ऐड कर लेने के बाद यहाँ पे देखिए आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए।
सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं, अब हम लोग इसे थोड़ा उबाल आने देंगे। यहाँ पे आप देख सकते होंगे इसमें उबाल आ गया है। हम लोग थोड़ी देर के लिए इसे इसी तरह से उबाल लेंगे। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको इसे मिक्स करते रहना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अब हम लोग क्या कर लेंगे, जो हम लोगों ने हमारी रसमलाई थी जिस चाशनी में डिप कर ली थी, उससे हम लोग देखिए रसमलाई से चाशनी को पूरा रिमूव कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अच्छी तरह से चाशनी रिमूव कर लिए हमारे रसमलाई से। सो आप क्या करिएगा, इसी तरह से जो आपकी रसमलाई होगी उसमें से चाशनी को रिमूव कर लीजिएगा। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसी तरह से सभी जो चाशनी होगी रसमलाई में वो रिमूव कर लूँगी। उसके बाद अब हमें क्या कर लेना है, एक बाउल ले लेना है जिसमें हम लोग हमारा वो मिल्क डाल लेंगे। उसके बाद अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें जो हमारे रसमलाई होंगे वो डिप कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने उसे डिप कर लिया है। डिप कर लेने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सभी रसमलाई होगी वो आपको डिप कर लेनी है। उसके बाद अगेन आप ऊपर से उसमें जो आपका मिल्क होगा वो आप ऐड कर लीजिए। सो गाइस हमारी tasty and yummy rasmalai ready है। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे लाइक एंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो गाइस आज के लिए इतना ही। Thanks for watching my video.